TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
बैरून मुल्क सफ़र को आसान बनाने के लिए कनेडियन वज़ीर आज़म का बड़ा ऐलान, वैक्सीन पासपोर्ट लॉन्च करने का ऐलान कर दिया। तीस नवंबर के बाद वैक्सीन पासपोर्ट का निफाज किया जाएगा। कैनेडियन पार्लियामेंट का दोबारा से आगाज़, तमाम आने वालों के लिए वैक्सीनेशन लाजमी करार। लाजमी वैक्सीनेशन पॉलिसी पार्लियामेंट में पहले से मौजूद रोकथाम के इकदाम के अलावा है। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा जारी, मरीजों की मजमूई तादाद सोलह लाख तिरानवे हज़ार एक सौ बावन तक जा पहुँची, हलाकतें अट्ठाईस हज़ार छः सौ सड़सठ हो गईं। चीन और अमरीका में तनाव बढ़ने का खदशा पैदा हो गया। अमरीकी सदर का कहना है कि चीन ने हमला किया तो अमरीका ताइवान का भरपूर दिफा करेगा। चीन का कहना है कि ताइवान चीन का हिस्सा है। दुनिया भर में 24 करोड़ 33 लाख से ज़्यादा अफराद कोरोना वायरस से मुतासर। बरतानिया में एक रोज़ में कोरोना वायरस के पचास हज़ार से ज़ायद नए केसेस रिपोर्ट। हुकूमत की जानिब से प्लान सी के तहत दोबारा पाबंदियाँ लगाए जाने का इम्कान। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
TAG TV की बैनुल अक़वामी ख़बरों के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। Welcome back. Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने शहरियों के बैरून मुल्क सफ़र को आसान बनाने के लिए कोरोना वैक्सीन पासपोर्ट लॉन्च करने का ऐलान कर दिया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने शहरियों के बैरून मुल्क सफ़र को आसान बनाने के लिए कोरोना वैक्सीन पासपोर्ट लॉन्च कराने का ऐलान कर दिया। तफसीलात के मुताबिक कनाडा ने सफ़र के लिए कोरोना वैक्सीन पासपोर्ट मुतारिफ़ करवा दिया। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने ऐलान किया है कि शहरियों के बैरून मुल्क सफ़र को आसान बनाने के लिए कनाडा एक मयारी वैक्सीन पासपोर्ट लॉन्च कर रहा है। इस हवाले से कैनेडियन हुक्काम का कहना है कि प्रूफ ऑफ वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट में कैनेडियन शनाख्ती निशान होगा और यह बैनुल अक़वामी स्मार्ट हेल्थ कार्ड के बड़े मयार को पूरा करेगा। हुक्काम के मुताबिक इसमें पासपोर्ट होल्डर का नाम, तारीख़ पैदाइश और कौन सी कोरोना वैक्सीन कब दी गई, इस हवाले से तफसीलात मौजूद होंगी। कैनेडियन शहरी तीस नवंबर से वैक्सीनेशन के सबूत के बगैर अंदरून और बैरून मुल्क परवाज़ नहीं कर सकेंगे। कनाडा में तिहत्तर फीसद से ज़ायद शहरियों की मुकम्मल वैक्सीनेशन हो चुकी है। कैनेडियन वज़ीर आज़म ने शहरियों पर जोर दिया है कि इस वबा को ख़त्म करने के लिए वो जल्द अज जल्द वैक्सीन लगवाएं।
कनाडा में अरकान पार्लियामेंट के लिए हाउस ऑफ कॉमन्स में आने के लिए वैक्सीन लाजमी करार दी गई है। सिर्फ वैक्सीन शुदा अफराद ही पार्लियामेंट की हदूद में दाखिल हो सकेंगे। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में।
कनाडा में अरकान पार्लियामेंट के लिए हाउस ऑफ कॉमन्स में आने के लिए वैक्सीन लाजमी करार दी गई है। इंतज़ामी कवायद के ज़िम्मेदार पार्लियामेंट की governing body board of internal economy ने इस कानून का ऐलान किया कि पार्लियामेंट में वापसी पर ज़्यादातर अरकान पार्लियामेंट और हाउस ऑफ कॉमन्स में दाखिल होने वाले किसी भी शख्स को कोविड नाइन्टीन के ख़िलाफ़ मुकम्मल वैक्सीन लगवाना लाजमी होगा। बोर्ड की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि ये कानून हर ऐसे शख्स पर लागू होगा जो हाउस ऑफ कॉमन्स प्रीसेंट में दाखिल होना चाहता है, जिसमें मेम्बरान और उनका अमला, सियासी रिसर्च ऑफिस के मुलाजमीन, इंतज़ामिया के मुलाजमीन, पार्लिमानी प्रेस गैलरी के अरकान, पार्लिमानी कारोबारी ज़ायरीन, ठेकेदार और मुशीर शामिल हैं। बयान में मज़ीद कहा गया है कि जिन लोगों के पास वैक्सीनेशन से बचने की एक जायज़ तिब्बी वजह है, उनके पास हालिया मनफी Covid nineteen rapid antigen test के नतीजे का सबूत फराहम करने का इख्तियार होगा। पार्लियामेंट हेल्थ कनाडा की जानिब से मंजूर शुदा वैक्सीन की दूसरी खुराक के चौदह दिन बाद मुकम्मल तौर पर वैक्सीन लगवाने वाले फ़र्द पर गौर करेगी। लाजमी वैक्सीनेशन पॉलिसी पार्लियामेंट में पहले से मौजूद रोकथाम के इकदाम के अलावा है। कंजर्वेटिव्स ने वैक्सीनेशन के इस तरह के आदाद शुमार जारी नहीं किए हैं। ताहम पार्टी ने सितंबर में मीडिया को बताया था कि कंजर्वेटिव अरकान पार्लियामेंट सेहत आमा की तमाम हिदायत पर अमल करेंगे। इंतखाबात के दिन के दो माह से कुछ ज़्यादा अरसे बाद पार्लियामेंट 22 नवंबर को दोबारा शुरू होने वाली है।
कैनेडियन सूबे ओंटेरियो में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद पाँच लाख छियानवे हज़ार दो सौ अस्सी तक जा पहुँची है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा जारी है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीज़ों की मजमूई तादाद सोलह लाख तिरानवे हज़ार एक सौ बावन तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतें अट्ठाईस हज़ार छः सौ सड़सठ हो गईं। मुल्क भर में सोलह लाख पैंतीस हज़ार दो सौ अड़सठ से ज़ायद मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद पाँच लाख छियानवे हज़ार दो सौ अस्सी तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद नौ हज़ार आठ सौ सत्ताईस है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद चार लाख इक्कीस हज़ार तीन सौ सत्तावन है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार चार सौ अट्ठावन तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस मोहलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है। अल्बर्टा सूबा इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से बहरानी सूरत हाल का सामना कर रहा है।
सूबे में तीन लाख अट्ठारह हज़ार पाँच सौ बीस अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि तीन हज़ार चौदह अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद दो लाख दो सौ उनचास है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद दो हज़ार छियानवे है।
चीन और अमरीका में तनाव बढ़ने का खदशा पैदा हो गया। सदर बाइडन ने चीन के खिलाफ ताइवान के दिफा का ऐलान कर दिया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
चीन और अमेरिका में तनाव बढ़ने का खदशा पैदा हो गया। सदर बाइडन ने चीन के खिलाफ ताइवान के दिफा का ऐलान कर दिया। अमरीकी सदर जो बाइडन का कहना है कि अगर चीन ने ताइवान पर हमला किया तो अमरीका ताइवान का भरपूर दिफा करेगा। तकरीब में अमरीकी सदर जो बाइडन का कहना था कि अमरीका चीन के साथ सर्द जंग नहीं चाहता, ताहम हम सिर्फ चीन को ये बात समझाना चाहते हैं कि अमरीका ताइवान के मामले पर ना ही पीछे हटेगा और ना ही अपने नज़रियात को बदलेगा। अमरीकी सदर जो बाइडन का कहना था कि अगर चीन ने ताइवान पर हमला किया तो अमरीका ताइवान का भरपूर दिफा करेगा और साथ देगा, क्योंकि अमरीका ऐसा करने का पाबंद है, जबकि चीन और रूस समेत पूरी दुनिया जानती है कि अमरीका के पास सबसे ज़्यादा ताकतवर फौजी कुव्वत है। सदर बाइडन ने कहा कि अमरीका ने इत्तेहादियों की हिफाजत का मुक़द्दस अहद किया हुआ है। जिस तरह नेटो इत्तेहादियों की हिफाजत कर रहे हैं, ऐसे ही ताइवान की भी हिफाजत करेंगे। चीन का कहना है कि ताइवान चीन का हिस्सा है। किसी मुल्क का ताइवान से मुतालिक बयान रेड लाइन को क्रॉस करना होगा।
बरतानिया में कोरोना वायरस के केसेस में तेज़ी से इजाफा हो रहा है। मुल्क भर में एक दिन में बावन हज़ार कोरोना केसेस रिपोर्ट किए गए, जबकि चौबीस घंटों में एक सौ पंद्रह अफराद हलाक हो गए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया का कोई खित्ता कोरोना वायरस की मूजी वबा की चौथी लहर से महफूज नहीं, जिसकी तबाहकारियाँ कम हो गई हैं, ताहम इसके मरीज़ों और अमवात में अब भी इजाफा जारी है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद चौबीस करोड़ तैंतीस लाख छिहत्तर हज़ार दो सौ उन्नासी तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात उनचास लाख सैंतालीस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस हो गई, जबकि बाईस करोड़ पाँच लाख छत्तीस हज़ार तीन सौ सात कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। अमरीका में इस वायरस से अब तक सात लाख तिरपन हज़ार सात सौ सैंतालीस अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद चार करोड़ इकसठ लाख चौहत्तर हज़ार पाँच सौ सैंतालीस हो चुकी है। भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से दूसरे नंबर पर है, जहां इस वायरस से चार लाख तिरपन हज़ार छिहत्तर हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा तीन करोड़ इकतालीस लाख तैंतालीस हज़ार दो सौ छत्तीस मरीज सामने आ चुके हैं।
बरतानिया में कोरोना वायरस के केसेस में तेज़ी से इजाफा हो रहा है। मुल्क भर में एक दिन में बावन हज़ार कोरोना केसेस रिपोर्ट किए गए, जबकि चौबीस घंटों में एक सौ पंद्रह अफराद हलाक हो गए। बरतानवी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर सेहत साजिद जावेद ने वार्निंग दी है कि सर्दियों और क्रिसमस के दौरान केसेस की तादाद एक लाख रोज़ाना तक जा सकती है। वुज़रा को ख़दशा है कि प्लान सी के तहत दोबारा कोविड की पाबंदियाँ लगाई जा सकती हैं, जिनमें फेस मास्क की पाबंदी, वैक्सीन पासपोर्ट और अवामी मकामात पर घुलने मिलने की पाबंदियाँ शामिल हैं। वज़ारत सेहत ने बरतानवी अवाम से अपील की है कि बूस्टर डोज लगवाएँ, मास्क पहनें और पाबंदियों पर अमल दरामद करें। वज़ारत सेहत के हुक्काम का कहना है कि अभी एन एच एस पर मरीज़ों का दबाव काबिल बर्दाश्त है और प्लान बी काम कर रहा है। बारह ता पंद्रह साल के तलबा में वैक्सीनेशन तेज़ करने की ज़रूरत है क्योंकि इस वक्त ज़्यादा केसेस उनमें सामने आ रहे हैं। तुर्की में कोरोना वायरस से अमवात अड़सठ हज़ार चार सौ बहत्तर तक जा पहुँची हैं, जबकि केसेस सतहत्तर लाख बहत्तर हज़ार छः सौ चार हो चुके हैं। ईरान में कोरोना वायरस से कुल अमवात की तादाद एक लाख चौबीस हज़ार सात सौ तिरसठ हो गई, जबकि इसके कुल केसेस अट्ठावन लाख तैंतीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस हो गए। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में चौवनवें नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात आठ हज़ार सात सौ सड़सठ रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में कोरोना मरीजों की तादाद पाँच लाख अड़तालीस हज़ार अट्ठारह तक जा पहुँची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.